Vrishchik Rashi वालों का 6 February 2020 का राशिफल। तो जय सिया राम दोस्तों, आइए सबसे पहले हम 6 February के पंचांग की बात कर लेते हैं।
आज तिथि है द्वादशी, नक्षत्र है आर्द्रा, पक्ष है शुक्ल पक्ष और दिन है गुरुवार। आज के दिन सूर्य उदय हो रहा है सात बज के छः मिनट में और सूर्यास्त है छः बज के चार मिनट में। आज का दिन काल है दस घंटे संतावन मिनट उनतीस सेकंड का। महीना है माघ और आज आपके लिए शुभ समय है बारह बज के बारह मिनट से बारह बज के अंठावन मिनट तक, परंतु अशुभ काल शुरू होता है दस बज के चौवालीस मिनट से ग्यारह बज के तीस मिनट तक और दोबारा है तीन बज के सात मिनट से तीन बज के तिरपन मिनट तक। राहु काल शुरू होता है एक बज के संतावन मिनट से तीन बज के उन्नीस मिनट तक। दिशा शूल है दक्षिण दिशा की ओर। तो ये था aaj ka panchang. अब हम जानते हैं आपके आज के दिन के बारे में, परंतु इस वीडियो को स्किप आप कहीं भी ना करें, क्योंकि इस वीडियो के लास्ट में आपके लिए आपके आज के दिन का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को आजमा कर अपने समय को आप बेहतर कर सकते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं।
Vrishchik Rashi वालों, आज आपके लिए भाग्यशाली रंग है केसरिया और पीला। भाग्यशाली अंक है चार यानी कि फोर। और स्वास्थ्य के लिहाज से आपका दिन सामान्य रहने वाला है, बहुत ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। इसलिए आज के दिन आपको अपने रहन सहन, अपने खान पान का पूरा ध्यान रखना होगा। अगर अपने स्वास्थ्य का ध्यान आप नहीं रखेंगे तो आपको थोड़ा बहुत दिक्कत झेलना पड़ सकता है। वैसे धन संपत्ति के लिहाज से आपको आज के दिन कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। आपके पास पैसे आज रहने वाले हैं और अगर आज के दिन आप कहीं भी धन का निवेश करना चाहते हो तो धन के निवेश के लिहाज से आपके लिए बेहतर क्या है मैं आपको बता देता हूँ। आज आप धन का निवेश ज़मीन में कर सकते हैं, यानी कि भूमि में कर सकते हैं, और रियल एस्टेट ये भी आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। इसके बाद है सांस्कृतिक परियोजना। अगर आप इन तीनों में कहीं भी धन लगाते हैं तो आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा, नुकसान वाली कहीं कोई बात नहीं रहने वाली है। हो सकता है तो आज अपने जीवन साथी के साथ आप कहीं घूमने जाएंगे, जहां अपने दाम्पत्य जीवन को आप पूरा एंजॉय करने वाले हैं और आपका वैवाहिक जीवन आज के दिन बहुत खूबसूरत रहने वाला है। अगर आपके घर परिवार को देखें तो आज आपका पारिवारिक जीवन सामान्य से अच्छा रहने वाला है। अगर आपके परिवार वालों के साथ आपका रिश्ता बेहतर नहीं रह रहा था तो आज के दिन आप मतभेद दूर करने का प्रयास करें और घर वालों के साथ अपने रिश्ते को बेहतर करने का प्रयास करें, संभवतः रिश्ता बेहतर हो जाएगा।
वैसे आज के दिन अपने कामकाज में भी आप बहुत तरक्की करने वाले हैं। अक्सर अपने कामकाज में आपको किसी इंसान से हेल्प लेना पड़ता होगा, लेकिन आज के दिन अगर आप प्रयास करेंगे तो आप बिना किसी के सहायता के हर एक काम को खुद से अपने दम पे कर पाएंगे, जो कि आपके कार्य क्षेत्र के लिए बहुत बेहतर रहेगा। अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो आपका प्रेम संबंध सामान्य रहने वाला है। अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका के सामने आप बर्फ की तरह पिघलने वाले हैं। तो अब जानते हैं आपके आज के उपाय के बारे में। मित्रों, उपाय ये है कि आज के दिन आप पानी वाला नारियल शिवजी के ऊपर चढ़ा दें। भगवान महादेव के ऊपर आपको ये चढ़ा देना है, आपका समय बेहतर हो जाएगा। तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय सिया राम।